श्कार मित्रू परत्योक्ता आधार ग्यान में आप सभी का स्वागत है आये जिविग्यान के 500 प्रस्णों की शेंखला को आगे बढ़ाते हैं और आज पारिस्थित की या पारिस्थित की तंत्र या पर्यावरन से सम्दित क्या-क्या प्रस्ण विविन परिक्षाओं में पारिस्थित की सब्द को सरपर्थम किसने पर्तिपादेत किया इसका से उत्तर है विकल्बी रीटर ने रीटर ने 1868 इस्वी में पारिस्थित की सब्द का परियोग पहली बार किया नेक्स्ट है पारिस्थित की निम्न के बीच पारिस्परिक सम्बंधों का अध्यन है इसका से उत्तर है विकल्ब ए जीव और वतावरन पारिस्थित की जीवों के वतावरन के साथ अंता सम्बंधों का अध्यन है तीसरा है पारिस्थित्की को पुर्ण रूप से परिवासित और विश्रित अध्यन करने का सरे किसे है? स्रे उत्तर है विकलवडी अर्नेस्ट हैकल को अरनेस्ट हैकल एक जर्मन बग्यानिक थे जिन्होंने पारिस्थित्की को पुरुन रूप से परिवासित और इसका विश्रित अध्यन किया लेकिन पारिस्थित्की सब्द का पहली बार परियोग रीटर ने 1868 में किया नेक्स्थ है पारिस्थित्की तंत्र के दो घटक कौन से हैं तो सय उत्तर है विकल्फसी जैविक वा अजैविक जैविक में आजाएंगे आपके पादप या वनस्पति जीव जन्तु और अजैविक में आजाएंगे आपके परकास ताप आदरता वायू भू आकिर्ति म्रिदा तो जैविक में हो गया बनस्पति पादप वजीव जन्तु अजैविक में परकास ताप आदरता वायू भू आकिर्ति एवं मिर्दा और सब भी नेक्स्ट है पारिस्थित की तंत्र सब्दावली किसने प्रस्तुत की अंतर है पहले था पारिस्थित की अब इसमें जुड़ गया पारिस्थित की तंत्र यानि एको सिस्टम पारिस्थित की का अंग्रेजी होगा एकोलोजी और पारिस्थित की तंत्र का एको सिस्टम तो पारिस्थित की तंत्र ये एको सिस्टम सब्दावली किसने प्रस्तुत की जिसका सही उत्तर होगा बिकल्ब C. टांसले ने 1935 में परिशित्की तंत्र ये एको सिस्टम सब्द का परियोग किया और परिशित्की का परियोग पहली बार वाठा 1868 इस भी में जो रिटर ने किया था परिशित्की तंत्र का विस्टित अध्यन एबं विस्टित रूप से परिवासित किया था अरनेस्ट हैकल ने नेक्स्ट है कौन सा कित्रिम परिशित्की तंत्र है जिसका सही उत्तर है विकल्प ये धान का खेत बन ये प्रकृति द्वारा दिया गिया है जील भी प्रकृति द्वारा और गहास का मैदान भी प्रकृति के द्वारा, लेकिन ये धान का खेत, खेत तो प्रकृति द्वारा दिया जाते हैं, लेकिन धान का खेत, पार्टिकुलर किसी फसल का खेत, ये मानव द्वारा ये किसाम द्वारा निर्मित होता है, इसलिए से कित्रीम परिस्त की तंत्र कहा गिया है, सात्मा है प्रियावरन के अजयव अवियव का उधारन है जिसका सही उत्तर है विकल्पसी वायू पहले भी चर्चा हुआ है कि जयव अवियव है वनस्पति जीवजन्तु जानवर और अजयव अवियव है वायू अजयव अवयव की और उधारनों के प्रकास, ताप, आदरता, भुवाकृति और मृदा आठवा है खाद सिंखला या फूड चैन में मानव है इसका सही उत्तर होगा विकल डी पर्थमिक वा द्यूतियक उभोक्ता पर्थमिक उभोक्ता है साकाहरी जो अपने भोजन को केवल पौधे पर आस्रित रहते हैं तो मानव साक सब्जी का वी पर्योग करता है द्यूतिय उभोक्ता है कि भोजन पौधे एवां पर्थमिक उभोक्ता से प्राप्त करते हैं मानसाहरी वा साकाहरी दोनों इस वर्ग में आते हैं तो मानव साक्सर्जी का भी पर्योग करता है योगे पर्थमिक भोगता दुत्य को भोगता होगे को वो मानस मचली का भी उपयोग करता है तो मानव खार सिंखला में मानव पर्थमिक वद्धूतिय को भगता दोनों है नौवा है पर्थम विस पर्यावरन दिवस किस वर्स मनाया गया था इसका सही उत्तर होगा विकल्ब ए 1973 में विस पर्यावरन दिवस परती एक वर्स पांच जून को मनाया जाता है और ये पहली बार 1973 में मनाया गया दस्मा है किसी परिस्थित की तंत्र में उर्जा का परवाह के वारे में कौन सी स्रिंखला सही है इसका सही उत्तर है उत्पादक भोकता और अपगटक विकल्ब सी उत्पादक हो गए कि भोजन का उत्पादन करते हैं जैसे हरे पोधे उभोकता हो गए कि भोजन स्वयम नहीं बनाते पर्थमिक दुत्यक ये तित्यक उभोकता पर निर्वर रहते हैं अब घटक हो गए कि उत्पादक वह उभोक्ता के मिर्थ सरीर से भोजन प्राप्त करते हैं तो पहले उत्पादक होते हैं फिर उभोक्ता फिर अब घटक जैसे हरे पोदे हो गए उभोक्ता मानव ले सकते हैं मानव जब मरते हैं तो इसका भोजन अब घटक को मिलता है यानि जिवानी विशानु प्रोटो जो आया इत्यादी को एक आरवा है कौन सा सबसे इस्थिर एवं पृत्वी का विशालतन परिस्थित की तंत्र है तो सही उत्तर है इसका विकल्ब ए जल मंडल जल मंडल यह कहीं कहीं महाशागर भी राता है विकल्ब में तो इसमें दो प्रशन है सबसे इस्थिर पारिस्थित की तंत्र और पिर्थवी का सबसे बिसालता पारिस्थित की तंत्र ये हैं जेल मेंडल ये महाशागर बारमा है पिर्थवी सिखर सम्मेलन कहां हुआ था तो सयुक्तर है विकलवडी रियोडी जेनेरो में पर्यावरन वबिकास पर सन्युक्त राज संग का संविलन 1992 में हुआ था बराजिल के एक सहर रियोडी जेनरों में इसे ही पिर्थवी सिखर संविलन नाम दिया गिया था तेरवा है पारिस्थित की संतुलन बनाये रखने के लिए भारत में बन छेत्र कितने परतिसत होने चाहिए इसका से उत्तर है विकलब सी 33 परतिसत बन हमारे पिर्थवी पर भारत में होने चाहिए 14 है हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है इसका से उत्तर है विकलब ए मिट्टी के विना पौधे की बिर्थी से फसलों को बिना खेत में लगाए केवल पानी वा पोसक तत्तों की मदद से उगाया जाता है इससे पानी की बचत एवं परियावरन को भी कम छती होती है यह हाइड्रोपोनिक्स विधी परियावरन के अनुखूल है यानि विना मिट्टी के खेती इसमें की जाती है नेक्स्ट है एपी फाइटस बहुत अधिक विक्सित ऐसे पोधे हैं जो अन पोधे पर निर्भर रहते हैं इसका सही उत्तर है विकल्बी यांत्रिक मददेतु मतलब यह है कि किसी पोधे पर अन पोधे अपना विकास कर लेते हैं वो जैसे कुछ लताय देखते होंगे वो उसमें पूर्ण रूप से लिपट जाती है और उसी बिक्ष के सहारे उपर तक बढ़ते हैं तो यह है कि पोधे की सता पर बढ़ता है हवा बर्षा पानी यह नमी के लिए आसपास जमा होने वाले मलवे से यह बर्षा पानी नमी प्राप्त करते हैं को जैसे ब्रिक्ष खड़ा रहता है, इसी ब्रिक्ष में ऐसे लिपट के ये अपना विकास करते हैं, तो ये आंतरिक मदद के लिए एक सहारे के लिए अनपौधे का उप्योग करते हैं नेक्स्ट है, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं इसका सयुक्तर है विकल्फसी जीरो फैटस, रेगिस्तान ये मरुष्थल में पैदा होने वाले पौधे को जीरो फैटस बाइलोजी में कहा जाता है नेक्स्ट है, परियावरन जागरुपता के अंग्रेजी अक्षर, पी से प्रारम्ब होने वाले परसिद तीन सब्द कौन से हैं ये तीन सब्द हैं, पौपुलेशन, पौभार्टी और पालूशन, इन तीनों का आपस में अन्ता सम्मंध है इसलिए परियावरन में पी से प्रारम्ब होने वाले तीन परसिद सब्द हैं, पौपुलेशन, पौवर्टी, पौलूशन, क्योंकि ये तीनों आपस में अन्ता सम्मंधित है अठारवा है, कौन सा जोड़ा सही है इसका सही उत्तर है, विकल भी आप घटक होंगे बैक्टिरिया ये आप घटक के और उधारन होंगे जिवानों, बिशानों, कवाक, पौरोटो, जोग, जैसे देखिए घास, घास ये पर्थमिक उभोकता है चुकि घास हरे पौधे में आते हैं, तो ये पर्थमिक उभोकता है अब घटक ये सही है, हीरन उत्पादक नहीं हो सकते उत्पादक होंगे हरे पौधे, हीरन उभोकता है पर्थामिक उभोक्ता जो की गास वगएरा जो खाते हैं वो होंगे पर्थामिक उभोक्ता तो हीरन चुकी उभोक्ता है इसलिए उत्पादक नहीं हो सकते तेंदवा मांसा हरी जानवर है इसलिए पर्थामिक उभोक्ता नहीं हो सकते पर्थमिक उभुक्ता में साकाहरी आते हैं और दूतिय उभुक्ता या तिर्थियक उभुक्ता तेंदवा हो सकते हैं क्योंकि यह एक मांसाहरी है उनिश्मा है कौन अन्द तीनों को समाहित करता है इसका सही उत्तर है विकल्प ए पारी तंत्र पारी तंत्र की परिवासा है कि किसी अस्थान पर पाया जाने वाले किसी जीव समुदाय का वातावरन से अथवा अन्जैविक समुदाय से परसपर सम्मंद होता है इसी सम्मंद को पारितंत कहते हैं पारितंत मतलब समुदाएं, कम्मिनीटी आवादी तो आवस्यक है, जीवों की आवादी होगी और इसमें विविन परकार के परजाती भी होगे तो ये तीनों का मिश्रन ही पारितंत कहलाता है विश्वा है GEF, एक अंतराष्ठिय अनुदान प्रदान करने वाली एजनसी है इसका विश्चित रूफ है इसका विश्चित रूफ है Global Environment Fund विकल्ब ये इसका सही उत्तर है यानि वैस्विक परियावरन कोस की अस्थापना 1990 में हुई थी तो ये था पारिस्थित की या परियावरन से पूछे जाने वाले 20 महत्पुर्ण प्रस जो विभीन बरसों में कई परिक्षों में पूछेंगा है हमने एक अत्रित कर एक साथ आप लोगों के शामने लाया अगर ये आपके लिए उप्योगीत है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए लायक करिए दोस्तों मित्रों की वेच ज्यादा से ज्यादा सेर करिए धन्यवाद